नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त jm kushwaha, स्वागत है आपके अपने YouTube channel basic Shiksha best Shiksha में। जैसा कि आपने देखा है कि चैलेंज वोट और टेंडर वोट में काफ़ी कंफ्यूजन रहता है कि आखिर टेंडर वोट क्या है, चैलेंज वोट क्या है। तो ये दोनों वोट को गहराई से समझेंगे क्योंकि सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन इन्हीं दोनों वोट में रहता है, और जबकि इनमें मामूली सा अंतर है और कोई भी इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। जैसा कि यहाँ पर लिखा है चैलेंज वोट या अभ्याक्षेपित मत। प्रथम मतदान अधिकारी द्वारा मतदाता के पहचान के समय, कायदे से सुनिएगा, प्रथम मतदान अधिकारी द्वारा मतदाता के पहचान के समय, जब प्रथम अधिकारी मतदाता से पूछ रहा होगा उसकी पहचान, तभी अभिकर्ता आपत्ति करता है कि उससे आपत्ति करता है, जो अभि जो एजेंट होता है वो आपत्ति कर देता है। आपत्ति किस चीज़ की करता है? जैसे किसी ने दिनेश नाम बताया तो एजेंट ने कह दिया ये दिनेश नहीं है, ये रमेश है, आपत्ति उसने कर दी, तब उससे पाँच रुपया निर्धारित प्रारूप शुल्क के रूप में जमा करेंगे। मतलब तो एक फॉर्म भरेंगे और उस फॉर्म के तहत उससे पाँच रुपया जमा करवाएंगे। किससे जमा करवाएंगे? एजेंट से जमा करवाएंगे। उसके पश्चात मतदाता से उसकी तमाम व्यक्तिगत जानकारी प्राप्त करते हुए उन विवरणों को नोट करेंगे। अब जो वोटर होगा उससे कई सारी उससे निजी व्यक्तिगत जानकारी पूछी जाएंगी और उनको एक जगह नोट किया जाएगा। यदि प्रथम मतदान अधिकारी मतदाता के उत्तर से संतुष्ट होता है तब उससे मतदान द्वितीय मतदाता अधिकारी के पास भेजेंगे और आपत्तिकर्ता के पाँच रुपया जब्त कर लिए जाएंगे। जो आपत्तिकर्ता होगा, जिसने आपत्ति किया था, जैसे कि एजेंट ने आपत्ति किया था, तो उसके जो पाँच रुपया हैं वो जब्त कर लिए जाएंगे, क्योंकि मतदाता सही है, वोटर सही है, तो गलती एजेंट की है कि उसने टोका क्यों। समझ में आई बात? उसने टोका तो उसके पाँच रुपया जब्त हो जाएंगे और जो वोटर था उसको वोटिंग करने का अधिकार दे दिया जाएगा। यदि ये पॉइंट देख लीजिए, यदि प्रथम मतदान अधिकारी मतदाता के उत्तर से संतुष्ट नहीं होता है, यदि वोटर पर प्रथम मतदान मतदाता अधिकारी को डाउट हो जाए कि इसने दिनेश नाम बताया और ये दिनेश ना होके वाकई में रमेश है, तब आपत्तिकर्ता जो एजेंट है उसके पाँच रुपया वापस कर देंगे और मतदाता के विरुद्ध नियमानुसार कार्रवाई करते हुए पुलिस को सौंप देंगे। ये होता है चैलेंज वोट या अभ्याक्षेपित मत। इसका जो हिंदी नाम है बड़ा ही टिपिकल है, अभ्याक्षेपित मत इसको हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में इसको कहते हैं चैलेंज वोट। अब समझ लेते हैं कि जो निविदत्त मत पत्र या टेंडर वोट होता है ये क्या होता है। मान लीजिए मान लीजिए कोई मतदाता प्रथम अधिकारी के पास में जाता है, मतदाता सूची के अवलोकन से ज्ञात हो कि उसका नाम, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है कि जब कोई वोटर होगा प्रथम मतदाता अधिकारी के पास जाएगा और उस सूची को देखेगा, अवलोकित करेगा, उसको उसका नाम देखेगा, उसका नाम से कोई व्यक्ति पहले ही मतदान कर चुका है और देखता है कि उसके नाम से तो पहले ही वोट पड़ चुका है, तब पीठासीन अधिकारी संतुष्ट हो कि वास्तव में ये मतदाता सही है और वोट जो पड़ गया है इस मतदाता की जगह कोई दूसरा वोट डाल गया है। पीठासीन अधिकारी इस चीज़ को प्रूफ करेगा। इसी स्थिति में वह व्यक्ति मतदान का हकदार होगा, उसे मतदान के लिए कोई रोकेगा नहीं, उसे मतपत्र दिया जाएगा, लेकिन उसका जो ये बैलेट पेपर होगा पेटी पेटी में नहीं डाला जाएगा, पेटिका में नहीं डाला जाएगा, उसको निर्धारित लिफाफे में अलग से रखा जाएगा और यह मतगणना में भी शामिल नहीं होता है। लेकिन जब दो प्रत्याशियों में सेम कंडीशन आ जाए, सेम जो काउंटिंग हो, वोट की जो काउंटिंग हो सेम आ जाए, तब क्या किया जाता है, उच्चतम न्यायालय के आदेश आदेशानुसार उन मतपत्रों का इस्तेमाल किया जाता है, तभी इनका इस्तेमाल होता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि चैलेंज वोट का इस्तेमाल या चैलेंज वोट क्या होता है और टेंडर वोट क्या होता है। तो बने रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, यदि कमेंट करिए, यदि कोई दिक्कत होती है मैं उसका प्रत्युत्तर दूंगा। धन्यवाद।